Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ में चुनाव में अब कुछ ही महीने बचे हैं। चुनाव में जीत हासिल करने के लिए युवाओं से लेकर महिलाओं तक और प्रभु राम से लेकर बहना तक सियासत की नज़र हर एंगल पर है। चुनावी चर्चा में Madhya Pradesh का हाल जानेंगे। हमारे सहयोगी अनुराग द्वारी भोपाल में हमारे साथ हैं और छत्तीसगढ़ का सियासी हाल बताएंगे जुल्फिकार। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहला बहना पर आज जो सियासी फोकस दिखाई दिया है। आज raksha bandhan का त्योहार है और आज Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने चुनाव से पहले आधी आबादी को यानी महिलाओं को साधने के लिए एक बार फिर बड़ा दांव चला है। सावन में साढ़े चार सौ रुपये सिलेंडर की सौगात के साथ 10 सितंबर से लाडली बहना योजना के तहत पात्र महिलाओं को अब एक हजार रुपये की जगह एक हजार दो सौ पचास रुपये दिए जाएंगे। इससे पहले मुख्यमंत्री बेटियों के लिए सरकारी नौकरियों में 35% आरक्षण का वादा कर चुके हैं। और वैसे आपको बता दें कि raksha bandhan के अवसर पर राजनीति भी शुरू हो गई है। Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath ने ट्वीट कर bjp सरकार पर निशाना साधा है। kamalnath ने अपने ट्वीट में लिखा है कि भाई बहन के पवित्र प्रेम के पर्व raksha bandhan की हार्दिक शुभकामनाएं। इस raksha bandhan पर बहनें झूठे वादों का बंधन तोड़ दें और सच्चे विश्वास की rakhi बांध लें। आज raksha bandhan पर मैं बहनों को वचन देता हूं कि congress पार्टी की सरकार बनेगी और उनसे किए गए सारे वादे पूरे किए जाएंगे। kamalnath ने पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर देने, महिलाओं को हर महीने डेढ़ हजार रुपये देने, सौ यूनिट तक बिजली मुफ्त और दो सौ यूनिट तक बिजली बिल हाफ करने का वादा भी किया है। तो हमारे साथ हमारे दो सहयोगी जुड़ गए हैं, जुल्फिकार रायपुर से और अनुराग द्वारी भोपाल से हमारे साथ जुड़ गए हैं। सबसे पहले अनुराग आपके पास ही आऊंगा। जिस तरह से आज हम देख रहे हैं raksha bandhan का पावन पर्व है, आधी आबादी को अपने पाले में लाने के लिए चाहे congress हो चाहे bjp हो, कोई कसर नहीं छोड़ना चाह रहे हैं। आज भी हमने यहाँ दिल्ली के अखबारों में देखा Madhya Pradesh सरकार के बड़े बड़े विज्ञापन यहाँ पर छपे हुए हैं और जिस तरह से एक के बाद एक घोषणाएं की जा रही हैं। आज मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने यह कहा भी कि दस सितंबर तक बहनें इंतजार करें, एक बार फिर से उनके लिए बड़ी सौगात लेकर के आए हैं। और वहीं kamalnath ये कह रहे हैं कि झूठे वादों पर भरोसा ना करें बहनें। तो बहनों पर ही सबसे ज़्यादा फोकस आज rakhi पर दिखाई दे रहा है। और हम ये भी देख रहे हैं कि पिछले कुछ महीनों में चाहे एक के बाद एक झड़ी लगाने की बात हो या उनका काउंटर करने की बात हो, congress और bjp दोनों ही पीछे नहीं रहना चाहते।
बिल्कुल अखिलेश जी, और अगर आप देखें तो मुख्यमंत्री हर अगर कहीं आयोजन में जाते हैं और महिलाओं को संबोधित करते हैं तो एक गाना गाना वो नहीं भूलते। फूलों का तारों का सबका कहना है, एक हज़ारों में मेरी बहना है, सारी उम्र हमें संग रहना है। आ, ये पूरा गाना इसलिए मैंने दोहराया क्योंकि अगर आप देखें और चुनाव आयोग के आंकड़ों को देखें तो Madhya Pradesh में लगभग सवा पाँच करोड़ के आसपास वोटर हैं और उन्नीस सौ बासठ के बाद ऐसा पहली दफे हुआ है जब लगभग महिला और पुरुष वोटर बराबर आ गए हैं। दो करोड़ बत्तीस पैंतीस लाख के आसपास महिला वोटर हैं। आपने शुरुआत की लाडली बहना योजना से, तो आप देखिए कि लाडली बहना योजना में ही एक करोड़ पच्चीस लाख थी हितग्राही, अब लगभग एक करोड़ तीस लाख के आसपास हितग्राही हैं। यानी जो महिला वोटर हैं उसका एक बहुत बड़ा चंक अब लाडली बहना योजना का हितग्राही है। जब प्रियंका गांधी नर्मदा पूजन करने आई थी जबलपुर और उसके बाद उन्होंने ऐलान किया कि आज मैं आपको छह गारंटी देने आई हूँ, छह गारंटी। आजकल कांग्रेस की तरफ से एक नंबर दिया गया है जिसमें आप फ़ोन कीजिए तो एक आवाज़ आती है कि मैं आपको छह गारंटी दे रहा हूँ, लेकिन bjp ने क्या किया, उसमें से एक एक करके चार गारंटी छीनने का काम किया। मसलन bjp ने शुरुआत की लाडली बहना योजना से, जिसमें वो हज़ार रुपये प्रति माह देती थी। कांग्रेस काउंटर लेकर आई कि अगर उनकी सरकार बनी तो पंद्रह सौ रुपये नारी सम्मान योजना में देंगे और इसके लिए बाकायदा फॉर्म्स भी भरवाए जाने लगे। इसके फौरन बाद bjp ने क्या किया, शहर भर में भोपाल में अगर आप घूमेंगे तो आपको पोस्टर पटे पड़े मिल जाएंगे जिसमें ये लिखा गया है कि ये रकम तीन हज़ार तक जाएगी। चार दिनों पहले मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने कहा कि सिंगल क्लिक से आपके खाते में ढाई सौ रुपये और ट्रांसफ़र कर रहा हूं, यानी अब लाडली बहना योजना के तहत जो रकम मिलती है वो बारह सौ पचास रुपये है। और हमारे सूत्रों ने हमें बताया है कि चुनाव से पहले इस रकम को पंद्रह सौ रुपये या दो हज़ार रुपये प्रति माह भी madhya pradesh की bjp सरकार कर सकती है। दूसरी बात कांग्रेस ने कही कि पाँच सौ रुपये में सिलेंडर देंगे। सावन खत्म होने तक ये ऐलान किया गया bjp की तरफ से कि हम साढ़े चार सौ रुपये में सिलेंडर देंगे गरीब महिलाओं को और बाद में ऐसी कोई योजना बनाएंगे जिससे ये परमानेंट यानी स्थिर हो जाए। तीसरी बात उन्होंने कही थी कि जो निशक्त जन हैं, जो दिव्यांग हैं, उनको जो पेंशन है वो लगभग हज़ार रुपये दी जाए। bjp ने इसे फ़ौरन कर दिया। तो इस तरह आप देखेंगे कि एक के बाद एक लगभग चार ऐसी योजनाएं हैं जो कांग्रेस की तरफ से काउंटर दी जा रही थी, bjp ने उसमें पासा पलटा क्योंकि यहाँ पर उनकी ये योजनाएं हैं। महिलाओं पर बहुत बड़ा फोकस है। आप देखेंगे कि जब से चौथी दफे shivraj singh chouhan मुख्यमंत्री बने हैं, लगभग हर सरकारी आयोजन से पहले कन्या पूजन होता है। ऐसे ढेर सारे प्रतीक हैं जिसमें महिलाओं को मान सम्मान, क्योंकि एक बड़ा वोटर वर्ग रहा है madhya pradesh में, खास करके bjp के लिए महिलाओं का, तो उसको साधने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी जा रही है। वहीं कांग्रेस को भी पता है कि ये बड़ा वोटर वर्ग bjp का है, तो उसको छीनने के लिए वो भी लगातार कोशिश कर रही है। और जो दावे किए जा रहे हैं उसके उलट कांग्रेस ये कह रही है कि bjp झूठ बोलती है। अखिलेश जी।
अनुराग, एक प्रश्न ये भी है कि ये जानकारी भी मिली है कि जहां तक madhya pradesh की बात है, महिलाओं का जो हिस्सा है मतदान में वो लगातार बढ़ रहा है, तो यानी जो महिलाओं की भागीदारी है लोकतंत्र के इस महोत्सव में वो भी लगातार बढ़ रही है और वो अपने अधिकारों को लेकर अधिक जागरूक दिखाई दे रही है। तो ऐसे में ये कितना असर डालेगा, क्योंकि जब महिलाओं की वोटों में संख्या बढ़ती है, मतदान में संख्या बढ़ती है, तो परिणाम पर भी इसका सीधा असर पड़ता है।
बिल्कुल, और इसीलिए मैंने अपनी बात की शुरुआत ही इससे की थी अखिलेश जी कि उन्नीस सौ बासठ के बाद से ये पहला मौका है कि Madhya Pradesh में लगभग पाँच सवा पाँच करोड़ वोटर हैं, जिसमें महिला वोटरों की तादाद दो करोड़ बत्तीस तैंतीस लाख हो गई है, यानी लगभग वो पुरुष वोटरों के बराबर हैं।
हम्म।
और ऐसे में अगर सवा करोड़ या एक करोड़ तीस लाख हितग्राही जो सीधे तौर पर, आप देखिए जो ये योजना बनी थी लाडली बहना योजना, ये देश भर में शायद पहली अपनी ऐसी योजना है जिसका क्रियान्वयन मात्र सौ दिनों में हुआ था। आंधी तूफान की रफ्तार से इसमें काम हुआ और आपको ये जानकर हैरत होगी कि मात्र 40 से 50 लोगों की टीम ने ये आधार इनेबल्ड है, यानी जो हितग्राही हैं, जो लक्षित हितग्राही हैं, उनके खातों में ही पैसा गया है। और इसमें जो गलतियां हुई हैं या जो क्रियान्वयन हुआ है वो अंठानवे दशमलव पाँच फीसद से ज़्यादा हुआ है। आप पूरे प्रदेश में घूम जाइए, आपको यदा कदा ही कुछ ऐसी महिलाएं मिलेंगी जो ये कहेंगी कि उनके खातों में पैसा नहीं आया, किसी और के खाते में चला गया। लेकिन ये भी इसलिए हुआ क्योंकि उनका खाता किसी और मोबाइल नंबर से लिंक था।
हम्म।
तो इतने बड़े मास स्केल पर, इतने बड़े स्केल पर किसी योजना का क्रियान्वयन सौ दिनों में, और इसलिए भी किया गया क्योंकि bjp को स्पष्ट पता है कि इस योजना से उसका फ़ायदा क्या होगा, लक्षित हितग्राही क्या उसको लक्षित फ़ायदा दे पाएंगे चुनाव में, इसलिए इस योजना को आनन फानन में सौ दिनों के अंदर शुरू किया गया। लेकिन अच्छी बात यह रही कि कम से कम जो हितग्राही हैं उनके खाते में भी पैसा जा रहा है।
जी।
और अब चाहे जिसकी भी सरकार आए, सरकार के पास एक डेटाबेस है जिसमें उस हितग्राही का सब कुछ चिन्हित है, तस्वीर के साथ, मोबाइल नंबर के साथ, आधार के साथ, बायोमेट्रिक्स के साथ, यानी अब उसके खाते में पैसा जाने में कम से कम कोई गड़बड़ी नहीं होगी। ऐसी कोई शिकायत नहीं आएगी कि पत्नी का पैसा पति के खाते में था, उसने शराब पी ली, या पत्नी के खाते का पैसा पिता के पास गया, भाई के पास गया, किसी और रिश्तेदार के पास गया और उसने उसका कुछ बेजा इस्तेमाल कर लिया। वो पैसा हितग्राही के खाते में ही आएगा और उसके बाद वो चाहे तो अपने परिवार या किसी और रूप में उसका इस्तेमाल कर सकती हैं।
जी।
लेकिन यहाँ एक बात और देखने वाली है अखिलेश जी, क्योंकि congress और bjp बड़े बड़े दावे कर रही है। ये एक और बात है कि जिन जिन राज्यों में जिसकी सरकार होती है वो उसको जन कल्याण और बाकी को रेवड़ी बताता है। तो यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि Madhya Pradesh में हर व्यक्ति आज की तारीख में इकतालीस हज़ार रुपये का कर्जदार है। राज्य का जो घाट, राज्य का जो कर्जा है वो लगभग तीन लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए से ऊपर पहुंच गया और आज की तारीख में हर दिन लगभग, हर महीने लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ की ज़रूरत हो रही है सरकार को राज्य चलाने में। और अगर ये तीन हज़ार रुपये सरकार देने लगी तो सिर्फ पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए उसको लाडली बहना योजना के लिए लगने वाले हैं। तो ऐसे में प्रदेश की आर्थिक स्थिति क्या होगी ये सोचा जा सकता है।